रिस्क तो लेना पड़ता है, रिस्क के बिना तो जीवन में कुछ काम ही नहीं है। अगर रिस्क नहीं लेंगे, after sixty years people are waiting to die. साठ साल के बाद बिना रिस्क लिए भी आपका एक्सपायरी डेट नज़दीक आने वाला है। मैं पर्सनली अपने बच्चे की बात करता हूँ, हम लोग अपने बच्चे को अपंग बना रहे हैं, हैंडीकैप बना रहे हैं। क्यों? बहुत ज़्यादा सुख सुविधा दे रहे हैं। बंकर में भागने में देर हुआ तो आप इस दुनिया में रहे नहीं, ये हमने देखा है।
अरे बाप
मैं गारंटी देता हूँ, without any software, without any tools, your loss should not be greater than zero point five percent. हम नौकर पैदा करने के स्कूल्स बनाते हैं, व्यापारी का स्कूल्स ही नहीं बना। मैं बोलता हूँ G O D God, G O D God ही होता है, and God doesn't exist, God exist ही नहीं करते हैं।
जी जी जी। Woof woof. Welcome to KanhaCast. This episode is largely in Hindi. Today I am speaking to world-renowned stock trader and coach Dr. Ravi Kumar. दुनिया भर में डॉक्टर रवि कुमार ने एक सटीक और एक्यूरेट stock trader और coach के रूप में अपनी पहचान बनाई है। आइए इनसे मिलते हैं। सबसे पहले तो मैं पूछना चाहूँगा कि ये ट्रिप आपका कैसे कैसे बना कान्हा का, कैसे ये पूरा शुरू हुआ?
बहुत दिनों से आ, सबसे पहले सबको मेरा प्रणाम। आ, बहुत दिनों से नरेंद्र भाई और यशपाल भाई बता रहे थे कि आना है, और इन्होंने दाजी का कुछ हमें बुक दिया कि आप इस बुक को पढ़िए। मैं बहुत इंस्पायर्ड था उस बुक को पढ़ के, क्योंकि उस बुक में जो हमने गौर किया, बियॉन्ड कास्ट, बियॉन्ड रिलीजन, सिर्फ ह्यूमैनिटी की बातें हमने की। तो हमारे धरती पे आने का पर्पस है कि कास्ट रिलीजन के बियॉन्ड हम बातें करें। तो उनके सोच और उनके विचारों से मैं बहुत ज़्यादा प्रभावित हुआ। तो मुझे लगा कि जिस जगह पे आ, वो देखिए, हमारे अंदर कोई ताकत नहीं है कि हम कुछ करें। अगर इतना बड़ा सल्तनत बना हुआ है तो ज़रूर प्रभु की असीम कृपा रही होगी। तो मेरी आंतरिक इच्छा हुई कि हम यहाँ पे आएँ। हमने इच्छा दिखाई तो इन लोगों ने हमारा स्वागत किया।
तो आप ज़्यादा अभी कैंपस देख पाए हैं या अभी तो आप सुबह ही ओमान से पहुँचे हैं तो कैंपस तो ज़्यादा नहीं देख पाए होंगे?
न बहुत ज़्यादा नहीं देखा, लेकिन जितना भी देखा हमने एक्सपीरियंस किया और बहुत अच्छा लगा। शांति और बहुत ही सुखदाई अनुभव रहा हमारा।
तो आपकी तो दुनिया भर में ख्याति है और आप इतने so many people look up to you. अभी भी कान्हा में भी इतने लोग आए हुए थे बाहर से कि आप आपसे ज्ञान ले सके। Stock Trading में आपका इतना नाम है और अब आप वो ज्ञान बांटते भी हैं और लोगों के साथ। लेकिन हमेशा से ऐसे नहीं था। आपकी परिस्थितियाँ शुरू में जो मैंने पढ़ा है कि काफ़ी परिस्थितियाँ प्रॉब्लमेटिक थी। मतलब तो कैसे आप ये stock Trading की दुनिया में कैसे पहुँचे आप वहाँ से?
देखिए, stock Trading के बारे में बाद में बात करेंगे, ठीक है?
जी जी।
पहले लोगों के बारे में बात करते हैं।
किसी भी चीज़ों के बारे में अगर आप दुनिया में बात करते हैं तो या तो आप बुकिश नॉलेज दे सकते हैं या तो आपने उसे एक्सपीरियंस किया है। बुकिश नॉलेज बहुत परमानेंट नहीं रहता है क्योंकि वो कॉपी कैट होता है। आपने कॉपी किया, आपने उसी को एज इट इज़ बता दिया।
बिल्कुल। बिल्कुल।
एक होता है आपने एक्सपीरियंस किया। किसी भी चीज़ को देखिए, आप कैसे एक्सपीरियंस करते हैं, कैसे फील करते हैं। हम जिस जगह से आते हैं, मेरा जन्म नोनी में हुआ और नोनी का नाम अभी हम कहते हैं भारत के मानचित्र पर नहीं है, क्योंकि अभी भी कारण ये है कि हमारे गांव में अभी भी आपको बस वगैरह कुछ नहीं जाता है, अभी छोटे मोटे टेम्पो चलने लगे हैं। तो मैं उस जगह से बिलोंग करता हूँ। थ्रू आउट हमने मिडिल स्कूल, हाई स्कूल सब गवर्नमेंट स्कूल से पढ़ा। तो हम लोगों का पेन देखे, हम स्टॉक Trading में ट्रेनिंग नहीं देते हैं, हम ये बताते हैं। देखिए, ट्रेडर बाय डिफ़ॉल्ट सब लोग हैं, अगर कोई भी कोई भी काम कर रहे हैं तो वो अपना समय बेच रहे हैं और उस समय बेचने के बदले उनको पता है कि if I am selling my eight hours I am getting a salary of thirty thousand, fifty thousand, one lakh और टेन लाख।
जी जी जी।
अगर यहाँ पे हम आते हैं, मूर्तिकार कहीं मूर्ति बनाता नहीं है, उस मूर्ति के ऊपर बताता है कि यहाँ के यहाँ का पत्थर हटाओ कान निकल जाएगा, यहाँ का पत्थर हटाओ तो नाक निकल जाएगा, तो वो शेप देते हैं।
जी जी जी।
तो सिर्फ जो एक्स्ट्रा नॉलेज है ना, देखिए आजकल लोगों के पास नॉलेज की कमी नहीं है, ज़्यादा नॉलेज है, तो ज़्यादा नॉलेज को कम करते हैं और सही नॉलेज को सही।
जी जी जी।
देखिए बचपन में हम हमें फिजिक्स में पढ़ाया गया कि आप एक लेंस लीजिए और कागज़ को जलाइए, तो गुरुजी हमें नहीं बताया कि किसी को जलाना है।
जी, सबने करा।
उस फिजिक्स की थ्योरी का ये मतलब था कि अपने सारे एनर्जी को अगर एक जगह लगा देंगे तो कुछ भी जल सकता है, कुछ भी हो सकता है। तो हम लोगों को बोलते हैं डिस्ट्रैक्शन ख़त्म कीजिए और एक जगह अपनी एनर्जी को लगाइए, सब कुछ संभव है।
बिल्कुल बिल्कुल।
वही stock trading में डिस्ट्रैक्शन फ्री Life जीना है लोगों को।
बिल्कुल। तो जैसे आपने मेंशन किया नोनी में अभी भी आ, बस नहीं जाती है और ऐसे बहुत से गांव हैं पूरे देश में, तो और उसमें आ, युवा भी हैं अभी जो आ, पढ़ रहे हैं, जो आ, आगे बढ़ के कुछ करना चाहते हैं, तो आप उनको क्या इंस्पिरेशन दे सकते हैं कि आपकी Life में टर्निंग पॉइंट क्या हुआ कि आप मतलब जैसे आपने कहा कि गवर्नमेंट विद्यालय में आप पढ़ रहे थे, तो कहाँ वो ट्रजेक्टरी गवर्नमेंट विद्यालय में, क्योंकि बहुत से लोग सोचते हैं कि वहीं के वहीं कुछ जॉब कर लेंगे, छोटा कुछ जॉब कर लेंगे, ये इतना सोचने का लोगों में एक डर सा बैठता है कि हम आगे नहीं बढ़ पाएंगे, या उन्हें बता दिया जाता है कि तुम्हें तो यहीं रहना है।
जी जी। हम्म।
तो आप पर्सनली कैसे वहाँ से उभरे?
देखिए उस वक्त हमारा स्ट्रगल था, अभी वो स्टोरी है, तो मैं स्टोरी सुनाता हूँ।
हम्म।
स्ट्रगल तो एग्जैक्टली आपको दिखा नहीं सकता हूँ ना क्या है,
जी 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 जी। वो तो आपने एक्सपीरियंस किया है, हम तो नहीं।
वो वो हम दिखा ही नहीं सकते हैं, वो हम वो हम फील कर सकते हैं, आप फील नहीं कर सकते हैं।
<laughs> जी जी। बिल्कुल बिल्कुल।
देखिए सबसे बड़ी बात है कि चाणक्य के पास वो ताकत था कि एक गुलाम चंद्रगुप्त को भी वो राजा बनाए, तो वो ताकत था ज्ञान का। राजा पूजते देशे विद्वानम सर्वत्र पूजते। हम लोग आज के जिस दौर में जी रहे हैं, इस दौर में हम लोग फिक्सिशियल Life, Life जी रहे हैं, काल्पनिक जीवन जीना पसंद करते हैं। एक्चुअली हम लोग को एग्जैक्टली जो नॉलेज चाहिए, हम लोग नॉलेज पे फोकस नहीं है, हम लोग क्षणिक सुख पे फोकस हैं, टेम्प्रोरी। देखिए टेम्प्रोरी, देखिए किसी भी काम में सफलता अगर बहुत जल्दी मिल गया, समझिए कुछ ना कुछ गड़बड़ हो रहा है। तो और रिस्क तो लेना पड़ता है, रिस्क के बिना तो जीवन में कुछ काम ही नहीं है। अगर रिस्क नहीं लेंगे, after sixty years people are waiting to die, साठ साल के बाद बिना रिस्क लिए भी आपका एक्सपायरी डेट नज़दीक आने वाला है।
जी जी जी।
तो रिस्क के साथ साथ हमारे ऊपर तीन लोगों का आशीर्वाद रहा, माता पिता गुरु, चाहे उनकी जो कैपेबिलिटीज़ थी उस वक्त, उस कैपेबिलिटीज़ के अकॉर्डिंग वो बहुत ज़्यादा सहयोग किए हमें। तो वहाँ से वो लोग बोले कि मेरे मामा एक रहते थे दिल्ली में, तो उन्होंने कहा एक काम करो 2004 में तुम दिल्ली चले जाओ। दिल्ली आए, लेकिन उनका पैसे नहीं थे।
क्या उम्र होगी आपकी उस टाइम?
आ, मैं तो सोलह सत्रह साल का था, मैं एटी नाइन बॉर्न हूँ और सेवनटीन एटीन ईयर्स का मैं उस वक्त था टू थाउजेंड फोर में जब हम दिल्ली आए, टू थाउजेंड फोर के लास्ट में जब हम दिल्ली आए, तो उस वक्त खाने के लिए पैसे नहीं मिलते थे।
अच्छा।
तो मैं क्या करता था, किसी दोस्त के पास कहीं आ, किसी के पास काम कर लिया, कहीं कॉफ़ी शॉप में काम कर लिया। एक न्यूज़ चैनल की कंपनी थी, आ, मैंने आज तक डिक्लेयर नहीं किया, उसमें थर्टी फाइव हंड्रेड रुपये मिल, मिलते थे E D, E D P trainer, E D P training के रूप में, जो इलेक्ट्रॉनिक डाटा प्रोसेसिंग करते हैं।
अच्छा अच्छा अच्छा।
वो क्या करते थे कि न्यूज़ का जो डेटा आता था, पंजाब टुडे न्यूज़ चैनल था, उनका बहुत सारा ग्रुप था एस टी वी चैनल करके, उसी में मैं रात में काम करता था। थर्टी फाइव हंड्रेड रुपीज़ मिलता था, रात में वो लेता, दिन में पढ़ाई करता था। लेकिन दो हज़ार, तीन हज़ार, चार हज़ार से कुछ नहीं चलने वाला था। तो सडनली मुझे गांव जाना था, हम छोड़ दिए। उन्होंने कहा कि अब आपकी नौकरी भी चली गई, अब आप दोबारा मत आइए। तो I was looking something on internet, cyber cafe जाते थे, दस रुपया पर आवर का लगता था।
जी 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 जी।
तो वहाँ एक सज्जन मिले, बोले अमेरिका जाओगे? तो ज़्यादा जानने वाला जीवन में कुछ नहीं कर पाता है। हमने कहा कि अगर, अगर कोई भेजने वाला चले जाएंगे, तो उन्होंने कहा, कहा कि तुम अपना पासपोर्ट बनवा लो और एक फॉर्म भर दो। फॉर्म भरवाए, तीन दिन में बोले कि आपका वीज़ा लगने वाला है, पासपोर्ट मंगवाइए आप अपना। अभी लोग कहते हैं अमेरिका का वीज़ा या किसी भी दुनिया में कहीं का वीज़ा लगने के लिए इतना मेहनत करना पड़ता है।
बिल्कुल बिल्कुल।
हमें तो पता ही नहीं था कैसे हो गया।
<laughs>
हम इंसान का पूरा ताकत लगा के एक, एक नाखून नहीं बना सकते हैं, और प्रभु इतना बड़ा शरीर दे दिए, तो उन्होंने कैसे कैसे हुआ सब कुछ मुझे कुछ नहीं पता।
और within two or three months I was in back in America, scholarship पे हम पढ़ाई करने गए। लेकिन ये सफ़र इतना आसान नहीं था जितना दिखता है।
हम्म।
देखिए बाय प्रोडक्ट दिखता है बड़ा ब्यूटीफुल, लेकिन इसके पीछे बहुत ज़्यादा, काजू खाने में बड़ा अच्छा लगता है, लेकिन इसका प्रोडक्ट में जो लोग बनाते हैं उनको बहुत परेशानी आती है।
जी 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 जी। जी।
तो फिर उस उस वहाँ गए तो टीम हॉर्टन्स कॉफ़ी चला करता था, वहाँ काम किए, पेट्रोल पंप पे काम किए, खाना तो खाना था ना।
जी जी जी।
अच्छा, मेरे पास डू और डाई वाली स्थिति थी, अगर वापस आ भी जाता तो कोई ऑप्शन नहीं था, आगे करते क्या, कोई ऑप्शन नहीं था ना।
जी जी। तो मतलब बिल्कुल कोई होप नहीं थी।
तो उन्होंने कुछ नहीं, क्योंकि होप होप एक ही था कि बस जीवन में कुछ करना है।
जी।
देखिए दो तरह का बात होता है, एक होता है क्यों करना और कैसे करना है। हमारा क्यों क्लियर था, कैसे करना है मुझे नहीं पता था। वो नेचर प्रकृति सब कुछ करवा ली। मैं कोई ब्राह्मण परिवार से नहीं हूँ, लेकिन शास्त्र मुझे पता नहीं कैसे याद हो गया सब कुछ, और याद नहीं हुआ, इनहेरेंट हुआ। तो किन्हीं की ना किन्हीं की तो कृपा रही। मैं कोई ब्राह्मण परिवार का नहीं हूँ, हमारे घर में कोई शास्त्र का उच्चारण नहीं करते, कोई संस्कृत का उपयोग नहीं होता, फिर मुझे आता है। कैसे आता है मुझे खुद नहीं पता, लेकिन आता है।
वाह। तो वहाँ यूएस में पहुँच के जो आपने बताया कि आपको वहाँ भी बहुत स्ट्रगल फेस करना पड़ा होगा, बिल्कुल अकेले वहाँ, वो वो टाइम कैसे आपने निकाला कि वहाँ बिल्कुल नया देश, नई भाषा, नया कल्चर के
स्ट्रगल तो ये था कि हम मरने के लिए निकल गए।
जी।
लोग कहते हैं व्हाट इज दिस, मरने के लिए निकल गए। उस वक्त ऑपरेशन इंड्यूरिंग फ्रीडम चल रहा था अफगानिस्तान में, तो सबको ऑप्शन दिया गया कि would like to go to Afghanistan special forces की तरफ से।
अच्छा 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 अच्छा।
उस वक्त ड्रोन आया था, तो सैटेलाइट मॉनिटरिंग में नया नया था, टू थाउजेंड सेवन एट की कहानी है ये, तो मैं टू थाउजेंड एट का कहानी बता रहा हूँ आपको।
जी जी।
तो आ, कोई अमेरिकन जाने के लिए तैयार नहीं था, सिर्फ सोल्जर्स को तो जाना मजबूरी था, उनको जाना ही पड़ता। तो हमने हैंड रेज किया, हम पहुँच गए अफगानिस्तान।
अरे वाह।
हम काबुल रहे, काबुल के बाद हमारा पोस्टिंग कंधार में हुआ। सब कुछ पैसे आ रहे थे, कम से कम मरता क्या नहीं करता।
बिल्कुल, लेकिन खतरा बहुत था अफगानिस्तान में उस टाइम।
हमारी स्टोरी कुछ सर, रॉकेट कभी इधर से गुजरता था, कभी इधर से।
<laughs> अरे बाप रे।
आप आप डाइनिंग टेबल पे खाना खा रहे हैं, पूरा अमेरिकन माहौल था, इट वाज वंडरफुल. बड़ी बड़ी कंपनियाँ जो कि फाइव स्टार लेवल पे आपको खाना खिलाती है, सब कुछ मिलता था। लेकिन हमने तो लोगों को मरते देखा है कि टेंट्स में हम लोग रहते थे, टेंट्स, टेंट के अंदर एसी भी था, वो टेंट नीचे वुडन फ्लोरिंग होता था, ऊपर से टेंट बना होता था, और रात रात में कई टेंट गायब हो जाते थे। बंकर में भागने में देर हुआ तो आप इस दुनिया में रहे नहीं। ये हमने देखा है।
अरे बाप रे।
तो हमने देखा है कि लोग किस स्थिति में जीते हैं। अच्छा फैसिलिटी मिल रहा है, रहना मिल रहा है, प्राइवेट जेट मिल रहा है, सी सेवनटीन में आप घूम रहे हैं, हेलीकॉप्टर्स में घूम रहे हैं, लेकिन ये वार जोन बार जोन ही होता है।
बिल्कुल बिल्कुल।
आपके बगल में गोली चले वहाँ तो, and I was in the most difficult places name is Kandahar airfield, और हम कंधार के बाहर भी जाते थे।
अरे बाप रे।
तो दे, दे, दर, ये सफ़र इतना आसान नहीं था जो लोगों को लगता है।
बिल्कुल।
कुछ लोग कहते हैं हमसे कि आप बड़े नॉर्मल रहते हैं। मैंने कहा तुम्हारा भी जीवन से पाला नहीं पड़ा। जब जीवन से पाला पड़ेगा, जीवन सिखा देती है कि नॉर्मल और एडवांस कैसे रहा जाता है।
बिल्कुल बिल्कुल। वो तो आप बिल्कुल डाउन टू अर्थ एक तरीके से आ, म, रहते हैं, वो तो सबको दिखता ही है। तो उस टाइम पे फिर अफगानिस्तान के बाद फिर आ, आप नासा में भी रहे कुछ टाइम?
अब मैं बताता हूँ आपको, वो नासा का ही मिशन था, special air forces task forces का मिशन था, US air force eighty second airborne.
जी।
तो नासा की तरफ से डिप्टेशन था पूरा।
जी जी।
एक एजेंसी थी नामसा, जिनको हमें डाटा देना होता था। तो हम लोग एसएफ के साथ थे, स्पेशल फोर्सेस पे थे। नासा को का कोई स्पेशल विंग नहीं होता, सेटेलाइट उनका होता है, तो बहुत कुछ ये चलता है। तो we used to work for US air force eighty second airborne. और उन काम करते करते मैंने एक दिन कहा कि अब हो गया, रिजाइन। रिजाइन देने से पहले हमारे जीवन में एक चेंज हुआ। जैसे कि हम लोग को इंटरटेन करने के लिए यूएस में या कहीं से वर्ल्ड लेवल के गुरु को बुलाया जाता था। कुछ पैसे है, कुछ मार्केट्स में डाल दो, यहाँ डाल दो, वहाँ डाल दो। हम एक इंसान से मिले तो लोगों ने वो ट्रेनिंग हमें अटेंड करना मैंडेटरी था, वन डे का ट्रेनिंग था। हमें उस, हमें उस इंसान के बारे में कुछ नहीं पता। मेरी इंग्लिश उस वक्त बहुत कच्ची थी, तो क्योंकि इंग्लिश समझ में नहीं आता था, सिर्फ काम चल जाता था। और क्योंकि अमेरिकन एसेंट नहीं था हमारा, और एसेंट तो वही होता है ना जो बचपन में आप सीखते हैं, वो चेंज हो ही नहीं सकता है, मदर टंग चेंज हो ही नहीं सकता है।
बिल्कुल बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल।
तो हमें सिर्फ एक ही समझ में आया कि उस इंसान ने उस वक्त सेवनटीन बिलियन डॉलर बनाए, सेवनटीन बिलियन डॉलर।
वाह।
मुझे उससे ज़्यादा कुछ समझ में नहीं आया उनके बारे में।
हम्म।
और फिर हमने कहा अब तो यही करना है। हालांकि ये सफ़र भी उतना आसान नहीं था, लेकिन सब हो गया, सब।
आपने एक चीज़ बहुत बढ़िया कही अभी कि ज़्यादा जो जानते हैं वो कभी अ, ऐसा रिस्क लेते नहीं, ऐसा स्टेप लेते नहीं कि आपको पहले ही ज्ञान होता अमेरिका जाने से पहले कि क्या क्या वहाँ है, क्या परिस्थितियाँ हैं, तो शायद आप ये स्टेप नहीं लेते।
हम्म।
क्या ये आपका मानना है कि अगर आप
देखिए 2004 की बात की जाए, 2004, 5, 6, 7, 8 की बात की जाए, आपको ही पता है मोबाइल फ़ोन नहीं चलता था।
जी जी जी।
और एक बिहार का बच्चा जिसको अच्छी तरह से लैंग्वेज अंग्रेजी नहीं आता है, अगर हम उतना प्लानिंग करते तो कहते ये खरीदना, वो खरीदना, वो खरीदना, वो खरीदना है, हम हम जा ही नहीं पाते। लोग पहले प्लानिंग करते हैं ये क्या होगा, ये क्या होगा।
वो डर जाते हो उसी टाइम पे।
मैं, हम सच में बताएं कि हम, मैं पर्सनली अपने बच्चे की बात करता हूँ, हम लोग अपने बच्चे को अपंग बना रहे हैं, हैंडीकैप बना रहे हैं। क्यों? बहुत ज़्यादा सुख सुविधा दे रहे हैं, वो स्ट्रगल कर ही नहीं पा रहे हैं। तो शास्त्रों में लिखा है, लिखा गया, मेरी, मेरा एक मानना है, मेरे गुरुदेव भी कहा करते थे कि दिमाग लगाओ मत, और जो चीज़ हमारे पास है नहीं लगाएं क्यों, ये हमने बनाया। दिमाग लगाने का मतलब कि आप अपने इंटरनल डेटा को मैनिपुलेट कर रहे हैं।
गो विद द फ्लो.
हम्म।
जैसे कि गुरुदेव एक लाइन बोला करते थे कि I have been to Mumbai, तो मुंबई में प्लेटफॉर्म पे सिर्फ आपको जाना है, राइट प्लेटफॉर्म पे जाइए, भीड़ खुद धक्का मार के अंदर कर देगी।
जी जी जी। जी। बिल्कुल।
इस तरह से नेचर, प्रकृति हमें सब कुछ करवा लेती है, लेकिन हम दिमाग लगाएं इस भीड़ में क्यों जाए, घर से निकलना पड़ेगा, सही राइट प्लेटफॉर्म पे जाना पड़ेगा, तभी तो भीड़ धक्का मारेगी।
बिल्कुल।
आपको पैर भी नहीं चलाना फिर भी आप ट्रेन में, और बिना वो धक्का मार के बाहर भी कर देगी, लेकिन प्लेटफॉर्म तक जाना पड़ेगा।
जी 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 जी।
तो हम लोग दिमाग लगाते हैं।
जी, बहुत सही कहा आपने, बहुत सही कहा। तो अ, फिर आपने जो ये एक सज्जन आपको मिले जिन्होंने वो सेवनटीन बिलियन डॉलर की बात कही, तो उन्होंने वो Trading से बनाए थे?
जी जी जी। वो ट्रेडर थे, उनका नाम था डॉक्टर वैन के थार्फ, और लास्ट बीते वर्ष वो इस दुनिया में अब नहीं रहे।
अच्छा। ओहो। तो फिर आपने इस दुनिया में पैर कदम रखा।
फिर हमने उनको फिर फिर हमने उनको कहा कि मुझे सिखाइए, फीस बहुत ज़्यादा था, तो फिर भी हम लगे रहे, पीछे लगे रहे, लगे रहे, कुछ फीस दिए भी हम।
अच्छा।
तो अंत में उनको एक ड्राइवर का ज़रूरत था, मुझे ड्राइविंग आती नहीं थी, मैंने सीखा, लाइसेंस लिया, सब कुछ किया, उनके घर काम किया।
अरे वाह।
अम, उन अमेरिकन के साथ सबसे बड़ा प्रॉब्लम सर्वेंट नहीं मिलते हैं।
जी जी, वाह, तो सब काम खुद करना है।
मुझे तो सीखना था एन के प्रकार एन, मैं सारा काम किया।
हाँ।
तो गुरु भक्ति उन उनकी बातों को सिर्फ मैं सुनता रहा और सब कुछ इनहेरेंट हुआ धीरे धीरे।
अरे वाह, अरे वाह। तो एक चीज़ मैं और पूछना चाह रहा था, आपने शुरू में कहा कि जो तीन चीज़ें आपको ये टर्निंग पॉइंट रहा, एक तो माता पिता और गुरु।
हम्म।
तो गुरु जी के बारे में थोड़ा आप हमें बताइए कि कैसे आप परिचय हुआ या फैमिली पहले से ही परिचित थी, कैसे?
आ, मेरे दो गुरु हैं, एक आध्यात्मिक गुरु और एक भौतिक गुरु।
जी। जी जी जी।
भौतिक गुरु अब रहे नहीं, तो फैमिली परिचित नहीं थी, उनको डिफेंस की तरफ से परिचय कराया गया।
हम्म।
और मेरे आध्यात्मिक गुरु जो हैं, उनका नाम मैं नहीं ले सकता, लेकिन ये बताता हूँ, he is having three hundred crore of portfolios.
वाह।
वो वो एक ही चीज़ कहते हैं कि अर्थ के बिना इस दुनिया में आपके जीवन का अर्थ ही नहीं है, यू नीड मनी.
बिल्कुल।
और अगर आप उसके बिना संत बन जाते हैं तो फिर आप कायर पुरुष हैं, उनका ये मानना है, और भाग रहे हैं।
भाग रहे हैं आप दुनिया से। हम्म।
तो कहीं कोई ऐसा लूपहोल्स ना छोड़ो ताकि आपको ये खुद फीलिंग आए। देखिए, अगर हम खुद अपूर्ण हैं, हमारे पॉकेट में अगर हंड्रेड डॉलर्स है तो मैं आपको फाइव हंड्रेड डॉलर नहीं दे सकता हूँ। तो अगर हमारे हम खुद अंदर से खुश नहीं हैं तो मैं आपको खुशी कैसे दे सकता हूँ? तो गुरुजी बोले कि अगर दुनिया को तुम खुशी बांट रहे हो तो सबसे पहले अपने अंदर पूरी तरह से फुलफिलमेंट लाओ। तो अर्थ को उन्होंने प्रायोरिटी दिया, बोले कि कमाने के बाद दान कर देना चलेगा, लेकिन कमाओ जरूर।
बिल्कुल, बिल्कुल। ये एक और बात जो आप कह रहे हैं, कमाने के बाद दान कर दो वो चलेगा, लेकिन बहुत सी बार पाया जाता है कि एक बार कमाना शुरू होता है तो उसी का लत लगता है और कहाँ हम कैसे रोकना चाहिए अपने आप को या बढ़ते रहना चाहिए कि और कमाना है, और कमाना है, और कमाना है।
हम्म।
आपने तो इतना कमाया है, तो क्या आप मोटिवेट रहते हैं और कमाने को, या फिर आप सोचते हैं कि नहीं अब काफ़ी है?
देखिए, साईं इतना दीजिए जामे कुटुंब समाए, मैं भी भूखा ना रहूं, साधु न भूखा जाए। कम कमाया जाता है अपने लिए, ज़्यादा कमाया जाता है समाज के लिए, और फाइनली छोड़ के जाना है। मैं माफ़ी चाहता हूँ, मैं आध्यात्मिक बातें थोड़ा ज़्यादा कर देता हूँ। कमाने की जहाँ तक बात है, मीन्स अगर एनर्जी आ रहा है, एनर्जी का फ्लो है, तो आप उस फ्लो को रोक क्यों रहे हैं? फ्लो को रोकना नहीं चाहिए ना, फ्लो को आने दीजिए।
जी जी।
और हमारे गुरुदेव कहा करते धन का तीन गति होता है, दान, भोग, नाश। दान, दान बहुत तरह से होता है। अगर देखिए, गुरुदेव कहते हैं आत्मा रक्षित धर्म, आत्मा की रक्षा करके धर्म की रक्षा की जा सकती है। अगर हमारा आत्मा दुखी है तो हम धर्म की रक्षा कैसे करेंगे? तो आत, तो लोग कहते हैं कि you travel with business class, you travel with first class.
बिल्कुल।
मैं बिजनेस क्लास फर्स्ट क्लास से ट्रेवल नहीं करता हूँ। उस दो घंटे में, चार घंटे में, पाँच घंटे में अगर एक अच्छा सा थॉट प्रोसेस आ गया जो कि समाज के लिए कल्याणकारी हो, तो उस, उसके लिए अलग बैठने में क्या दिक्कत है?
हम्म।
meditation में भी क्या करते हैं, हम अपने साथ अप, अ, अकेले बैठते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल।
और the best part when you are travelling, आपके साथ डिस्ट्रक्टिव एलिमेंट्स, आपका मोबाइल फोन्स नहीं है, तो आप अच्छे से सोच सकते हैं।
बिल्कुल।
तो गुरुदेव कहते हैं कि दान करो, दान नहीं कर सकते हो तो भोग करो, और नहीं तो धन का नाश हो जाएगा।
बिल्कुल।
दान भोग नाश, ये हमारे गुरुदेव हमें सिखाए।
हाँ, क्योंकि बहुत लोग आलोचना करते हैं कि ये तो शोशाबाजी है कि बिजनेस क्लास ट्रैवल कर रहे हैं या वो कर रहे हैं, लेकिन उसकी भी एक वो एक उपयोगी चीज़ भी बन सकती है।
हाँ। जी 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 जी।
बहुत शानदार। और ये Trading का जो पूरा ज्ञान है, अब आप इसे बांट भी रहे हैं, तो ये थॉट आपको कैसे आया? ये इंट्रिंसिक थॉट था कि मुझे जो ज्ञान है, मुझे जो एक्सपीरियंस है, ये बांटना भी है मुझे?
देखिए, मैं आपको एक बात बताता हूँ, हमको ज्ञानी नहीं है, और आजकल आज के डेट में हर आदमी ज्ञानी है।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल।
ज्ञान तो प्रॉब्लम है, ज्ञान ज़्यादा है।
<laughs> जी जी जी।
मैं कोई ज्ञान बांट नहीं रहा हूँ। ज्ञान बांटना उससे बोलते हैं जो कि आपने एक बुक को पढ़ा और दे दिया। हम उस चीज़ों को एक्सपीरियंस किए हैं। आ, Trading का ज्ञान लोगों को ज़्यादा हो गया। हम देखिए, अगर आप हम लोगों को बताते हैं क्या नहीं करना है और कैसे करना है, इसमें कोई सॉफ्टवेयर इंक्लूड नहीं है, कुछ नहीं है। और डायरेक्टली इनडायरेक्टली समाज में हम कुछ ना कुछ तो बातें करते हैं ना, कुछ तो किसी को देना है। कुछ लोग जब Trading की दुनिया, जब ट्रेनर की बात करते हैं, कोई भी किसी तरह का ट्रेनिंग या जब तक लोग आपको नहीं जानते तो कई बातें सामने आती है कि ये ज्ञान देने आ गया। लेकिन सोचिए कि हम हम जिस स्कूल से पढ़े, हमें गुरुजी पीट पीट के पढ़ाए। अगर वो हमें नहीं पीटते तब भी उनको सरकार तनख्वाह देती। हमें क्यों पीटे? हमारे हमारे तरक्की में वो उनको खुशी मिलती थी, हम लायक बने वो ऐसा वो चाहते थे। तो ज्ञान जो है वो अगर आपके पास है तो किसी को देने में कोई बुराई नहीं है। और मैं एक, मेरा एक लाइन है, trade like a saint. Trade like a saint का मतलब होता है संत के अंदर क्या होता है, संत के अंदर शांति होता है। संत के अंदर ये नहीं कि आप बहुत अच्छा सा गेरुआ वस्त्र धारण कर लिए, now you are a saint. वो अगर मेरे अकॉर्डिंग वो तो आप फिर दिखावा कर रहे हैं। सब लोग संत हैं। संत अगर नहीं होते तो फिर ये आपके अंदर थॉट प्रोसेस कहाँ से आया? कुछ तो चल रहा है ना।
जी जी जी।
तो हम सब संत हैं। देखिए दो तरह की नीति होती है। पहली नीति होती है धर्म नीति, दूसरी नीति होती है राजनीति। धर्म नीति और राजनीति में सबसे रा-, राजनीति मतलब राजाओं की नीति। एक राजा कभी नहीं चाहता कि हम अपने प्रजा को सब कुछ बता दें कि वो भी राजा बन जाएगा। राजनीति तो राज, राज करने की नीति, सब आगे बढ़ जाएगा तो राजा क्या कैसे राज करेगा। धर्म नीति मतलब माँ, एक माँ हमेशा अपने बच्चों को बिना किसी लालच का, बिना किसी लोभ का, खुद भूखे रह के, हमने देखा अपनी माँ को खुद भूखे रह के दूध पिलाती है, खुद भूखे रह के खाना खिलाती है, तो वो धर्म नीति है। तभी तो गीता में भी कहा गया धर्म क्षेत्र कुरुक्षेत्र, धर्म और धर्म का लड़ाई था, रण क्षेत्र कुरुक्षेत्र कहीं नहीं था।
बिल्कुल बिल्कुल। इतनी खूबसूरत बात आपने कही और आपने ये पूरी दुनिया में आप ज़्यादातर देशों में घूम चुके हैं मेरे ख्याल 53 कंट्रीज आप घूम चुके हैं तो अलग अलग संस्कृति भी आपने देखी होगी।
मैं 53 कंट्री में गया हूँ। जी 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 जी।
और आप अभी रिकॉर्डिंग से पहले बात भी कर रहे थे कि जो हमारी संस्कृति है उसमें बहुत रिचनेस है भारतीय संस्कृति में भी लेकिन कहीं ना कहीं वो शायद अभी थोड़े लोगों के आंखों से ओझल हो रही है।
हम्म। हम्म।
तो आ, आपको क्या लगता है कि कैसे इसको वापस फॉरफ्रंट पे लाया जा सकता है? और क्या एक और सवाल उसके बाद करेंगे दूसरा सवाल जो आ रहा है मुझे।
हम बदलेंगे जग बदलेगा, हम सुधरेंगे जग सुधरेगा। पंडित श्री राम शर्मा जी आचार्य ने लाइन कही है, तो हमें बदलना पड़ेगा। एक लाइन है, जब बिगड़े तो सुघर बिगड़े, मैं इसको हिंदी में अनुवाद करके बताऊंगा आपको। जब बिगड़े तो सुघर बिगड़े, कुघर बिगड़े नहीं, और जब बिगड़े तो दूध बिगड़े, मट्ठा बिगड़े नहीं। जब भी बिगड़ता अच्छा घर का बच्चा बिगड़ता है, जो बिगड़ा हुआ वो क्या बिगड़ेगा। जब बिगड़े तो सुघर बिगड़े, कुघर बिगड़े नहीं, और जब बिगड़े तो दूध बिगड़े। दूध में अगर आप नींबू डाल देंगे खराब हो जाएगा, लेकिन दूध का जो छाछ है उसको आप डाल दोगे क्या फर्क पड़ता है।
बिल्कुल।
तो हमेशा अच्छा चीज़ ही खराब होता है। हमारे ह-, हमारे शास्त्र के बारे में हमें खुद नहीं पता है कि हमारे अंदर है क्या क्या। दुनिया के किस, किसी भी धर्म में देखिए, आज लोग बात करते हैं नासा की, नासा बताता है टाइम कैलकुलेशन, नासा बताता है आ, ये मौसम परिवर्तन, ये परिवर्तन, बहुत सारा परिवर्तन बताता है।
तो हमारे पूर्वज कभी चांद पे नहीं गए, कभी मंगल पे नहीं गए, वो बता दिए कि कब सूर्य ग्रहण होने वाला है, कब चंद्र ग्रहण होने वाला है। तो कैलकुलेशन कहाँ से आया? तो वो कहीं ना कहीं कुछ तो लिखा हुआ है ना। देखिए, जन्म मृत्यु का कैलकुलेशन है, हमें नहीं पता, हम अज्ञानी हैं, लेकिन जन्म मृत्यु का कैलकुलेशन है लोगों के पास।
बिल्कुल बिल्कुल।
लोग कहते हैं कि जन्म का पता नहीं, मैंने कहा जन्म का पता कैसे नहीं? माँ को पता चल जाता है कि नौ महीने में डिलीवरी होगा, तो पता कैसे नहीं है? पता था तभी तो नाइन मंथ्स वो कैलकुलेट की,
बिल्कुल बिल्कुल।
उसके बाद हम दिमाग लगाए, इसलिए हमारी मृत्यु का कैलकुलेशन हमारे पास एग्जैक्टली फिगर नहीं है। तो शास्त्र में चार वेद, उपनिषद, हमारे पुराण, रामचरितमानस, रामायण, भागवत गीता, हम कहते हैं कुछ मत पढ़ो, भागवत गीता या वेद का एक भी श्लोक आपके पूरे जीवन को बदल सकता है। हम एक भागवत गीता का श्लोक बताते हैं, कर्मण्येवाधिकारस्ते मा फलेषु कदाचना। हम लोग पहले फल चाहिए, कर्म नहीं करना है।
जी जी जी।
कर्म नहीं करेंगे तो फल कहाँ से होगा? If you will not get married, how we will able to get a by product? हमें पहले बाय प्रोडक्ट चाहिए, then we want to get married. तो स्टेप बाय स्टेप चीज़ों को फॉलो करना पड़ेगा। युवा, देखिए ये युवा का प्रॉब्लम नहीं है। आज हम कहते हैं कि हम मॉडर्न बन रहे हैं। मॉडर्न की क्या परिभाषा? मॉडर्न की परिभाषा नग्नता है, कम कपड़े पहनना है, टाई बेल्ट लगाना है। मॉडर्न की परिभाषा है कि आपका विचार क्या है, आपका, आपकी संस्कृति क्या है। हम लोग कहते हैं कि अंक प्रणाली की खोज लोगों ने की, मैंने कहा नहीं की। अंक प्रणाली की खोज अगर आपने की तो कैसे काउंटिंग हुआ कि सहस्त्र कोटि सेनाएं थी महाभारत में, वो हजारों का गिनती कैसे हुआ? अगर अंक प्रणाली की खोज हमने किया इस 200 500 हजार वर्ष पूर्व, तो जब अंक प्रणाली की खोज हमने की तो भगवान श्री राम का जन्म कुंडली कैसे बना? हम, हमने कुछ किया ही नहीं। हम वो जो लाइन बोलते हैं जीओडी गॉड, तो God is all about energy.
जी जी।
हम किसी चीज को कर नहीं रहे, सिर्फ शब्द लिखा गया है। चाहे आप नर्सरी की बातें करें, चाहे पीएचडी की बात करें, क ख ग will remain same, A B C D will remain same.
एब्सोल्युटली
सिर्फ शब्दों को कैसे लगाते हैं आप। दुनिया का कोई भी धर्म, कोई भी रिलीजन ह्यूमैनिटी से ऊपर नहीं है, और ह्यूमैनिटी का सबसे अच्छा उदाहरण शास्त्र में दिया गया है। लोग कहते हैं कि रावण बुरा था, मैंने कहा अहंकार सबने देखा, संस्कार किसी ने नहीं देखा। रावण पढ़ा लिखा भी था,
बिल्कुल।
इतने ब्राह्मण कुल का इतना बड़ा विद्वान, भगवान शिव को अपने बस में रखता था। इतना डिसिप्लिन रावण का सल्तनत था कि सुबह सुबह बिल्कुल वायुदेव उतना हवा चलाते थे गंदगी साफ हो जाए, उतना बारिश होता था लंका साफ हो जाए। तो शास्त्रों का ज्ञान, मैं एक जो मैंने एक्सपीरियंस किया अपने जीवन में इन पंद्रह सालों में, कि अगर शास्त्र का ज्ञान सही हो तो आपको कुछ पढ़ने की जरूरत ही नहीं है। शास्त्र का अगर एक श्लोक रटना नहीं है, समझना है, तो कुछ समझने की जरूरत नहीं है।
हम्म।
और शास्त्र पहला लाइन सिखाता है, आवाहम ना जानामि ना जानामि विसर्जनम, पूजा चैव ना जानामि क्षमस्व परमेश्वरम। हम कहते हैं मुझे सब कुछ आता है।
हम्म।
मंत्रहीनम क्रियाहीनम, पूजा के पहले लाइन बोलते हैं ना, मंत्रहीनम क्रियाहीनम भक्तिहीनम कपीश्वर परमेश्वर। तो मंत्र भी नहीं आता है, क्रिया भी नहीं आता, भक्ति भी नहीं आता है। यहाँ तो हम लोग के अंदर ये सिखाया गया है, we know everything, how you know, no one is perfect.
hmm.
प्रभु श्री राम भी परफेक्ट नहीं थे, श्री कृष्ण भी नहीं थे, ईसा मसीह भी नहीं थे, no one is complete.
So true.
तो हम लोग को जितना आता है हम उसके स्पेशलिस्ट बने। हम तो सबको कहते हैं कि शास्त्र शुड बी मैंडेटरी। हम अपने बच्चों को स्पेनिश सिखाते हैं, अपने बच्चों को हम फ्रेंच सिखाते हैं, अपने बच्चों को हम, लेकिन no one is, no one is interested to teach Bhagavad Gita as elementary subject. Bhagavad Gita छोड़ो, आप कुरान पढ़ो, लेकिन शास्त्र पढ़ो।
हम्म।
शास्त्र में कुछ न कुछ न कुछ लिखा हुआ है।
बिल्कुल, वही बात पे आपसे पूछना चाह रहा था, क्योंकि अक्सर हम जब आ, ये अपने शास्त्र पढ़ते हैं तो हम दूसरे के शास्त्र को कहते हैं भैया ये गलत है, हमारा बेस्ट है, तुम्हारा दूसरे नंबर पे आता है या तीसरे नंबर पे।
हम्म।
<laughs> तो ऐस, ऐसी एटीट्यूड आप जो ट्रैवल करे हुए हैं, आपने क्या देखा है कि हर जगह का जो अपना कल्चर है, जो अपना शास्त्र है, जैसे साउथ अमेरिका में भी पुरानी सिविलाइजेशन है, ऑस्ट्रेलिया की भी पुरानी सिविलाइजेशन है, जो अमेरिका भी, भी वो नेटिव अमेरिकन्स जो थे पुरानी सिविलाइजेशन से, तो क्या ये सच्चाई जो है जो हमारे यहाँ भागवत गीता में और इसमें है, वो बाकी सब जगहों में भी है? ऐसा तो नहीं है कि एक बेस्ट है एक उत्तम है, या वास्तव में एक उत्तम है बाकी सब एक ऐसी श्रेणी भी है उसमें?
देखिए, चाहे आप पानी बोल लीजिए, वाटर बोल लीजिए, पर्पस क्या है? और नहीं कुछ बोलिए, पर्पस क्या है?
पी लीजिए बस। हाँ,
पर्पस है एनर्जी लेना है अंदर। देखिए, उदार चरिता नाम तो वसुधैव कुटुंबकम, और एक लाइन है, सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे सन्तु निरामया सर्वे भद्राणि पश्यन्तु माँ कश्चित् दुःखभाग् भवेत्। जब सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे सन्तु निरामया की बात करते हैं तो एवरीवन इज इक्वल.
पूरा सब आ जाता है। यस।
और इक्वलिटी की बात करें तो देखिए, जब आसमान से बारिश हो रहा है ना, तो ये नहीं कि उधर ज़्यादा देना है इधर कम देना है, जहाँ पे हो रहा है वहाँ पूरा देना है।
जी जी।
तो जब नेचर ने किसी चीज़ में इक्वलिटी, हवा चल रहा नहीं, आपके पास थोड़ा कम हवा आएगा, मैं ऑक्सीजन ज़्यादा लूँगा, कहीं तो है नहीं। तो ये छोटा बड़ा का विचार जो है, ये अगर इस तरह का विचार हमारे अंदर है तो सबसे पहले हम ह्यूमैनिटी से बहुत दूर चले गए, ह्यूमैनिटी से बहुत दूर चले गए। और अगर हम ह्यूमैनिटी से दूर चले गए तो the real essence of our life, मैं एक लाइन पूछता हूँ आपसे, if you don't mind, सबसे पूछता हूँ जीवन में, और ये बहुत बड़ा कंफ्यूजिंग क्वेश्चन है।
Please please.
लोग कहते हैं what is the purpose of your life.
Purpose of my life is to build a home, to build a hundred acres of land और थाउजेंड एकड़ ऑफ लैंड, what बोला बोला बोला। हमसे पहले लोगों ने घर बना रखा है, हमसे पहले लोगों ने हजारों एकड़ जमीन खरीद रखा है, हमसे पहले लोग प्राइवेट जेट पे चलते हैं।
बिल्कुल।
हमारा पर्पस क्या है? ये तो भोग की वस्तुएं हुई।
हम्म।
What is the real purpose? और जिसको अपना पर्पस पता है ना, तो उसको ना फिर अच्छा वस्त्र चाहिए, ना तो उसको फैंसी जार्गन्स चाहिए, वो अपना पर्पस जीता है। तो पर्पस पता लोगों को, देखिए, कस्तूरी कुंडल बसे मृग रहे भरमाए। मृग का शिकार, हिरन का शिकार होता है, वो एक खुशबू के पीछे भागता रहता है और खुशबू उसके नाभि में होता है, उसी वही उसका प्राण लेता है।
जी जी जी। बिल्कुल।
तो कस्तूरी कुंडल बसे मृग रहे भरमाए। तो एक्चुअली हम नॉलेज हमारे अंदर ही है, शास्त्र के बियॉन्ड बातें करते हैं। When we born on this planet, we didn't knew I am going to born in India or I am going to born in New Zealand or Netherlands or Switzerland or America or England, wherever I am. हम हिंदू हैं, मुस्लिम हैं, सिख हैं, ईसाई हैं, बहाई हैं, I don't know. हम रवि आर कुमार हैं, रवि आर सिंह हैं, फलाना है, मौलाना है, whatever I am don't know. ये हम, ये नाम हमें दिया गया, यहाँ के लोगों ने दिया।
बिल्कुल।
But who you are beyond this, और फाइनली वहीं पे जाना है। तो यंगस्टर्स के लिए बातें पागलपंथी वाली बातें लगती है कि you are living in a materialistic world and you are talking something like this. ये मेटरलास्टिक वर्ल्ड लगता है। मैंने अभी आपको एक अपना थ्योरी बताया था गॉड का।
बिल्कुल।
मेरा गॉड का थ्योरी बिल्कुल अलग है। मैं बोलता हूँ G O D God, G O D God ही होता है, and God doesn't exist, God exist ही नहीं करते हैं।
जी जी जी।
अगर आप किसी हिंदू धर्म या किसी धर्म के आदमी के सामने आप बताइए जो बहुत बड़े धार्मिक हैं, जो ह्यूमैनिटेरियन की बात नहीं करते, एक स्पेसिफिक रिलीजन की बात करते, बोलिए भगवान है ही नहीं, तो वो आपके पीछे भाला लेके पड़ जाएंगे सीधा कि तुम ऐसी बात कैसे कर सकते हो, प्रभु नहीं है। तो मैं एक लाइन बोलता हूँ, प्रातः काल उठकर रघुनाथा, माता पिता गुरु नाभई माता। माता पिता गुरु, हमने तो अपना जनरेटर, हमें तो जनरेट करने वाले वो लोग हैं ना, पिताजी है, मा, माता जी है, गुरु जी शेप दिए।
हम्म। जी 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 जी।
तो G O D God, God doesn't exist, God is all about energy. Energy, G for generator, O for operator, D for destroyer. तो अगर एटम की बात करें तो एटम के तीन particles, electron, proton, neutron. Job of electron is to generate the energy, job of proton is to operate the energy, and job of neutron is to destroy the energy.
ji ji.
G for generator, O for operator, D for destroyer. अब बात करें हिंदू रिलीजन की बात करते हैं तो हिंदू रिलीजन में जब हम आते हैं तो त्रिदेव रचाया सृष्टि को जिस प्रभु ने, ब्रह्मा, ब्रह्मा इज जनरेटर, जनरेट किए, हमें ऐसा बताया गया है।
हम्म।
ओ फॉर ऑपरेटर, ऑपरेटर कौन है? विष्णु।
विष्णु।
कभी राम बन के, कभी श्याम बन के, कभी मल्टीपल रूप में आए, ये शास्त्र बताया हमें।
ब्रह्मा विष्णु, तीसरा महेश, मरने के बाद करते हैं शंभो। तो G for generator, O for operator, D for destroyer. Where is God? अब हम अपनी बात करते हैं, हमको फोटोकॉपी के मशीन से नहीं आए, जनरेट हुआ हमारा, पता नहीं प्रभु कि, किस काम के लिए भेजे हैं, ऑपरेशन में है और डिस्ट्रॉय हो जाएगा।
हम्म। हम्म।
तो हम एक एग्जाम्पल दिए थे आपको गोल्ड का, कि अगर एक गोल्ड के टुकड़े को भी अगर हजार टुकड़े में बांटा जाए, gold is a non living thing, तो नॉन लिविंग थिंग को भी अगर हजार टुकड़े में बांटा जाए तो वो क-, सबसे छोटा टुकड़ा गोल्ड कहलाएगा, कंप्लीट और इनकम्प्लीट, कंप्लीट गोल्ड।
गोल्ड ही रहे। बिल्कुल।
लेकिन जब अब हमारी बात आती है तो हम हमेशा बोलते हैं मेरे पास ये नहीं है, वो नहीं, ये नहीं है। We are the complete man, we are not incomplete man.
हम्म।
तो लोग कहते हैं कि गॉड कहाँ है, मैं कहता हूँ वही भक्त प्रहलाद वाला, हम में तुम में खरक खम में सब में व्यापत राम। बोले खरक खम में भी? मैंने कहा अनाज चल नहीं सकता है, लेकिन उसी अनाज को आप खाएँगे तो आप चल सकते हैं।
हम्म।
वो अनाज तो निर्जीव है ना, चावल चल नहीं सकता, आटा चल नहीं सकता, तो उस, उसको खाने के बाद हम चल पाते हैं, तो उसके अंदर कौन सा गॉड है?
हम्म। जी, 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 जी। जी।
तो इसी तरह से हमें दिखते नहीं है प्रभु किस रूप में आ जाए, जाने किस रू-, रूप में नारायण मिल जाएँगे, तो वो हमें देखना पड़ेगा, हमें फील करना पड़ेगा।
बहुत ही खूबसूरत। एक चीज़ आप, मैं ज़्यादा stock trading के बारे में नहीं जानता हूँ, बल्कि ज़्यादा कह, कह रहा हूँ, बिल्कुल नहीं जानता हूँ।
जी जी।
कभी कभी जैसे कर्म की भी श्रेणियाँ होती हैं, जैसे एक किसान है, वो कर्म करके उगा रहा है कोई चीज़, एक कोई क्राफ्ट्समैन है, वो कुछ बना रहा है और वो वो चीज़ बेच के, वो वस्तु बेच के अपना पेट पाल रहा है।
हम्म, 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 हम्म,
तो Trading की श्रेणी क्या होगी, उस क्या उसमें भी एक ये क्या स्किल है? क्योंकि एक सपोज कब मान लीजिए कि कल पूरा कंप्यूटर इंटरकनेक्शन, पूरा इकोनॉमी कोलैप्स हो जाए, तो Trading का तो जॉब ही चला जाएगा उस टाइम पे।
हम्म।
तो do you think there is a intrinsic value to that trading also?
Do you really think?
<laughs> I जी।
अब मैं बताता हूँ। ट्रेड मतलब व्यापार।
जी।
हम लोग अकाउंट खुलाते हैं डीमैट, डीमेटरलाइज फॉर्म में।
जी।
तो ट्रेड में आप जो भी आप खरीद रहे हैं सबको आप ऑनलाइन खरीद सकते हैं। मेल बना ईमेल, मेल बना ईमेल।
बिल्कुल।
कॉमर्स पहले दुकानों में जाते थे, commerce become e commerce.
हाँ, सब अमेज़न पे आ जाता।
So mat, mat means materialise world. जो यहाँ गोल्ड जिस भाव में है वही डीमेटरलाइज में है।
हम्म।
गोल्ड मेटरलाइज बिकम डीमेटरलाइज्ड। तो एक्चुअल का कॉपी है virtual, virtual is the new real.
हम्म
हम सिर्फ स्पीड को फास्ट करते हैं, बाकी Trading कोई ऑनलाइन का सिस्टम नहीं है।
हम्म।
जो गोल्ड का प्राइस यहाँ है वो गोल्ड का प्राइस यहाँ है। सिर्फ खरीदना और बेचना आसान हो जाता है। पहले लेटर लिखते थे, पोस्ट कार्ड में लिखते थे, टिकट लगाते थे, भेजते थे, टाइम लगता था। अब टाइम थोड़ा कम लगता है, बाकी प्रोसेस कभी चेंज नहीं हुआ।
हम्म।
स्पीड चेंज हो गया, ज़्यादा फास्ट हो गया, लेकिन एक्चुअल वही कर रहे हैं। लोग कच्चा तेल खरीदते हैं, हम क्रूड ऑयल यहाँ पे खरीदते हैं, तो materialised become dematerialised, virtual is the new real.
हम्म।
और Trading जो है ये व्यापार है, व्यापार का एक नियम होता है, when to buy and where to buy and when to sell and where to sell. जब स्टॉक Trading की बात करते हैं, क्योंकि प्रोफेशन पे आपने सवाल उठाया तो मैं एक,
जी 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 प्लीज़।
दुनिया में हर आदमी आउट ऑफ 500 बिलियनियर्स 391 has become billionaire from stock market itself. अब मैं बताता हूँ, अभी भी दुनिया में राज कर रहे हैं वॉरेन बफे, क्या करते हैं? Stock trading.
बिल्कुल बिल्कुल।
हमारे किंग चले गए इस दुनिया से, राकेश झुनझुनवाला, क्या करते थे?
बिल्कुल।
Stock trading. जॉर्ज सोरोस, बहुत सारे नाम हैं इस दुनिया में।
जी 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 सबसे टॉप श्रेणी के जो हैं वो सब।
तो क्या लगता है आपको ये जुआ खेलते हैं बैठ के?
<laughs>
और जुआ की जहां तक बात रही तो फिजिकल दुकान में भी आप भी बहुत सारे ऐसे लोगों को जानते होंगे जिन्होंने दुकान खोला होगा, क्यों? बॉस के ताने से परेशान है अब, दुकान खोला, एक छोटा सा शॉप खोला, फैक्ट्री खोला और छह महीने में बंद।
जी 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 जी।
क्यों? हाँ हाँ, एंटरप्रेन्योरशिप में भी बहुत सारे स्टार्टअप्स खत्म हो जाते हैं।
एंटरप्रेन्योरशिप का बड़ा दौर है मतलब वो। हाँ।
देखिए Trading में सबसे बड़ी बात है कि इसका एक नियम है, when to enter and where to enter and when to exit and where to exit. जब भगवान हस्तिनापुर गए तो अब दुर्योधन को पूछे, दुर्योधन तुम दे दो केवल पांच ग्राम रखो अपनी धरती तमाम। दुर्योधन बोलता है आई हेट अ स्टॉप लॉस।
<laughs>
यहाँ पे किसी भी काम में लोग स्लेटर तो दे रहे हैं, ब्रेक नहीं है उनके काम में।
जी।
तो Trading की दुनिया में सबसे बड़ा प्रॉब्लम्स है, ब्रेक नहीं है, they don't know where to stop.
तो तबाह भी हो जाते हैं इस तरीके।
सर वो तो रियल बिजनेस में भी होते हैं, कितने लोग बैंकक्रप्ट होते हैं आप देखते हैं ना, क्योंकि उनका एग्जिट प्लान क्लियर नहीं होता है।
हम्म। बिल्कुल
तो स्टॉप लॉस लेना नहीं चाहते, छोटा लॉस नहीं लेना चाहते। स्टॉप लॉस का मतलब होता है स्मॉल लॉस। मैं गारंटी देता हूं, without any software, without any tools, your loss should not be greater than 0.5%। एक लाख रुपया है तो 500 से ज़्यादा जा ही नहीं सकता है। लेकिन you should understand when to put a stop loss. Break तो सब में लगाते हैं ना।
बिल्कुल।
और इसके बाद अब लोग कहते हैं कि तबाह होते हैं, तबाह कोई नहीं होता, तबाह फिजिकल वर्ल्ड में भी होता है, no one is talking about. अब ये stock market में कौन सी कंपनी है? रिलायंस, रिलायंस जुआरी है, एच डी एफ सी जुआरी है। ये हमारे इकोनॉमी के प्लेयर है।
हम्म।
हमें अपना विजन बदलना पड़ेगा, हमें अपने विजन को चेंज करना पड़ेगा। ये जुआ नहीं है, ये रियल बिजनेस है।
हाँ अभी तो
सिर्फ आप फिजिकल शटर खोल के दुकान लगा रखे हैं और मैं आराम से online बैठ के थोड़ा सा अकल बढ़िया भैंस, तो अकल से काम कर रहे हैं।
<laughs>
लेकिन अकल देखिए, किसी भी काम को करने के लिए दुनिया में आज तक कोई ऐसा सब्जेक्ट नहीं बना जो कि आपको व्यापारी बनाए। M B A stand for master of business administration. कोई एंटरप्रेन्योर बनाने का स्कूल ही नहीं बना आज तक।
जी जी जी। जी।
हम, हमें, हम नौकर पैदा करने के स्कूल्स बनाते हैं, व्यापारी का स्कूल ही नहीं बना। ये पूरा व्यापार है। तो इसका स्कूल जब देखिए थोड़ा तो बदल-, समझना पड़ेगा लोगों को।
हम बात करते हैं इकोनॉमिक्स की, ट्रिलियन डॉलर की बात करते हैं।
हम्म।
stock market की डायरेक्टली इनडायरेक्टली आपका पैसा इसी में है। म्यूचुअल फंड्स हो जाए, बैंक्स हो जाए, एलआईसी हो जाए, और अर्थ तो चाहिए ही चाहिए। पैसा प्रॉपर्टी में आपने लगाया। हमारे एक दोस्त थे 2008 में इंडिया आए, पैसा लगाए वन मिलियन डॉलर प्रॉपर्टी में लगाए। एक मिलियन डॉलर लेके आए थे, पाँच करोड़ रुपए लेके यहाँ लगाए। अभी जब यहाँ से ले गए तो उनका पैसा आधा गया। अब बोलेंगे प्रॉपर्टी का दाम नहीं बढ़ा, प्रॉपर्टी का दाम भी बढ़ा।
हम्म।
यहाँ जो पैसा बढ़ा इस पर कैपिटल गेन टैक्स देना पड़ा उनको, और हमारी करेंसी डिवेल्यूएट हो चुकी थी।
ओ अच्छा। हम्म।
तो ये इकोनॉमिक्स तो समझना पड़ेगा, लेन देन की भाषा तो सबको समझनी पड़ेगी। इसमें कोई हैंकी पैंकी रूल्स टूल्स नहीं है। देखिए जीवन बड़ा आसान है, लेकिन इसमें तो लोग डाइवर्स करते हैं ना, क्योंकि जीना नहीं आता।
जी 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 जी। जी।
जीवन बहुत आसान है, इसको समझना पड़ेगा हमें, और नहीं समझेंगे तो लॉस हमारा ही है, नुकसान हमारा ही है।
हम्म, बिकॉज़ वो बहुत से लोगों के अंदर ये धारणा है कि ये तो एक गैम्बल है, स्टॉक Trading तो एक बिल्कुल जैसे आपने कहा जुआ का रूप ही समझते हैं कि रिस्की बहुत है, इसमें तबाह हो जाएंगे। But you are making it so clear. And एक चीज़ जो मैंने आपकी सुनी और मुझे बहुत ही अच्छी लगी कि इमोशनल नहीं होना है। मतलब एक तरीके से हम लोग बड़ा कभी कभी एक पैशन का वैल्यू देते हैं कि इमोशनली, इमोशनल कोशेंट भी आजकल बड़ा अ, ये शब्द चल रहा है। आप कहते हैं कि Trading के लिए इमोशनली ट्रेड नहीं करना है।
दो तरह की बातें हैं। हमारे पास हैदराबाद से दिल्ली जाने के लिए कार है, मेरे पॉकेट में पैसे नहीं हैं, तो गाड़ी वाला कभी नहीं समझेगा कि पेट्रोल की जगह पानी नहीं नहीं डलेगा।
जी।
इमोशनल दो तरह, सिस्टम और इमोशंस। प्रॉब्लम से हो गया है कि हमें इमोशंस लगाना है फैमिली के साथ
बिल्कुल।
और सिस्टम लगाना है व्यापार के साथ। हम लोग उल्टा कर रहे हैं, फैमिली के साथ सिस्टम, सिस्टमेटिक रहो, और व्यापार के साथ इमोशंस दिखाते हैं। कंप्यूटर एक डेड मशीन है, वो आपका कमांड पे काम कर रहा है, उसको आपके इमोशन से कोई लेना देना नहीं है। लोग क्या करते हैं, they buy emotionally and justify logically. ये पता है ये हो गया था, कहानी स्टोरी बनाते हैं।
हम्म।
बच्चा अगर फेल हुआ तो स्टोरी बनाता है, पता है दो नंबर से कम आया, what is the result, are you pass और यू फेल? वहां भी फेल होते हैं ना, मीन्स स्ट्रेटजी में कहीं ना कहीं प्रॉब्लम है।
बिल्कुल।
तो इमोशंस तो किल करना पड़ेगा। इमोशंस का सबसे प्रॉब्लम है जब लोग आते हैं नए नए, क्योंकि अच्छा एक चीज बताइए, अगर हमें तैरना आता है तो आप मुझे स्विमिंग पूल में फेंकेंगे तो मुझे डर लगेगा?
नहीं।
बड़े तालाब में, इवन दरिया में भी हम तैर लेंगे।
बिल्कुल।
डर क्यों लगता है? डर का सबसे बड़ा कारण कि हमें ज्ञान नहीं है।
बिल्कुल।
अच्छा, आपने भूत देखा है?
नहीं।
तो बचपन में अंधेरे से डर लगता होगा।
बिल्कुल, बिल्कुल।
तो बचपन में हमारे मम्मी पापा बोले बेटा सो जाओ नहीं तो भूत आ जाएगा। उनको नहीं पता था कितना बड़ा प्रॉब्लम हमें देके चले गए, और अभी भी अंधेरे में डर लगता है।
हम्म। जी, जी।
वो कैसा भूत है जिसको ना हमने देखा, ना सुना, ना हमने एक्सपीरियंस किया, फिर भी उस भूत से हमें डर लगता है। एग्जैक्टली stock market में लॉस का भूत वही है, ना हमने सुना, ना हमने देखा, ना एक्सपीरियंस किया और कूद जाते हैं। क्योंकि इस बिना ज्ञान के अगर मैं आपको जहाज उड़ाने दे दूं तो जहाज उड़ा लेंगे, लैंड कैसे करवाएंगे?
बिल्कुल।
अभिमन्यु इंटर कर गए चक्रव्यूह में, भीम इमोशनल थे, कौन वेट करता है अर्जुन के आने का, चलो हम गधे से सातवां दरवाजा तोड़ देंगे, नहीं टूटा, फंस गए, खत्म, श्री कृष्ण भी नहीं बचा पाए।
वापस नहीं आया।
तो इमोशनल और सिस्टम दोनों अलग अलग चीजें हैं। तो इमोशन होता है F O M O, fear हो गया कि हमें नहीं मिला, अरे नहीं मिला, your capital is protected with you.
हम्म।
भाव, भाव पता करो, भाव पता नहीं है, एंट्री एग्जिट पता नहीं है, एबीसीडी पता नहीं है। यू शुड अंडरस्टैंड, दुनिया के जितने बड़े प्लेयर हैं सब यही सब यही किए, तो you will have to use your mind ना।
बिल्कुल, बिल्कुल। अब Trading की दुनिया में भी जो पूरी दुनिया में एक बड़ी चर्चा है, दो अक्षर जिनकी चर्चा सब लोग कर रहे हैं, एआई। तो Trading में भी लोग एआई पैटर्न्स यूज़ कर रहे हैं। एआई, एआई क्या चीज़ है? उसमें भी इमोशन नहीं है, वो पैटर्न रिकग्निशन एक, अ, उस पे काम करता है।
सर जी, जब तक कंप्यूटर बच्चे पैदा नहीं कर सकता ना, तब तक आपका इंसानी दिमाग ही सबसे सटीक है।
जी।
देखिए, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस क्या कर लेगा, उसका डेटा एक्यूरेट नहीं है। ये जो हमारा इंटेलिजेंस सिस्टम है इससे एक्यूरेट कुछ भी नहीं है। हम किसी इंडिकेटर्स को फॉलो नहीं करते, किसी एस्ट्रोलॉजी को फॉलो, कुछ लोग कहते हैं प्रिडिक्शन बताओ, अरे मैं एस्ट्रोलॉजर थोड़ी हूँ।
हम्म। <laughs>
बिजनेस का देखिए, मैं ट्रेडर नहीं हूँ, बिजनेस की बात करते हैं। Do you think a business can grow and succeed without a clear plan? No. लोग यहाँ फंसने के बाद प्लान बनाते हैं, लेकिन नियम कहता है कि before you enter you your plan should be hundred percent clear. Abhimanyu पहले प्लान नहीं बनाए, फंसने के बाद प्लान बना रहे थे, कांड हो गया उनके साथ।
जी, जी।
तो एआई जो देखिए, कान ऐसे नहीं पकड़ पा रहे हैं तो ऐसे पकड़ लीजिए घुमा के, बाकी कुछ नहीं है। जितने भी सक्सेसफुल लोग हैं उनको जी, वो जीवन बड़ा सरल जीते हैं। इस मशीन के जंजाल में आप अपने आप को उलझाते चले जाइए और आप उलझते चले जाएंगे। जितना अपने आप को सिंपल, नेचुरल, न्यूट्रल रखेंगे उतना ज़्यादा आप आगे बढ़ेंगे। लोग कहते हैं ऐप पे ट्रेड करो। Do you think अमेज़न का ऐप हम लोग यूज करते हैं, तो ऐप हमारे लिए है क्योंकि हमें कुछ ना कुछ गलत काम करना है, लेकिन जो बिजनेस मैनेज कर रहा है, he is not managing this business with the help of app. App is a trap. तो लोग ट्रेडर नहीं है, वो गैम्बलर है।
हम्म।
एग्जैक्टली वो गैम्बलर इसलिए क्योंकि उनका तो किसी को दिखाना है। किसको दिखाना भाई?
हम्म।
उसको दिखा करके दिखाना है, किसी को नहीं दिखाना है। दुनिया में एक आदमी को आपकी सच्चाई पता है, वो आपके पाप को भी नहीं, अपने आप को। हमें पता है कि हम कितने सही है, कितने, इसको दिखा लो ना, सब लोग देख लेंगे।
हम्म।
और दूसरे को दिखाने के चक्कर में हम ओरिजिनल रह ही नहीं जाते हैं, पूरी तरह से बदल चुके हैं। तो ओरिजिनल रहना आज के, आज के ज़माने में बी नेचुरल और be neutral, this is most difficult job. आज वो मेकअप फेस लेके चल रहे हैं हम लोग, पानी लगने के बाद उतर ही जाना है।
एब्सोल्युटली। <laughs>
और एक चीज़ और, किसी भी बिजनेस में पैसा लगाया जाता है स्केल अप मोड में, स्टार्टअप मोड में स्टॉक मार्केट बिजनेस है। Okay, people is trading with 1 lakh, 10 lakh, 20 lakh, 1 crore. आपको पता है सिर्फ फॉरेक्स का मार्केट कैप कितना है world wide legal trade? 2409 trillion, 2.4 quadrillion का। इंडिया की इकोनॉमी है 3 ट्रिलियन की, और सिर्फ जो स्टॉक मार्केट इक्विटी मार्केट का वैल्यू है 106 ट्रिलियन डॉलर का है ग्लोबली।
वाह।
तो आप, अच्छा अगर मैं आपको एक शेर पकड़ के ला दूँ तो उसके साथ उसको खाना पीना खिला देंगे, वो आपको खा के चला जाएगा।
या बिल्कुल।
But someone is there in, he is, uh, taking care for that lion because you know he know how to do it.
हाँ, बिल्कुल। ज्ञान है उसको।
उसको ज्ञान है।
हम्म।
तो हमें ज्ञान नहीं है, हमने कांड कर दिया देख देख में। यही, यही प्रॉब्लम है Trading में भी।
जी, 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 जी। तो व्यक्तिगत तौर पे आपने इतना कुछ अचीव कर लिया है, अब Guinness book of world record में भी अभी जाने वाले हैं आप लंदन में, उस रिकॉर्ड के बारे में थोड़ा आप बताएंगे?
देखिए, एक, एक रिकॉर्ड तो जर्नी का एक हिस्सा है,
जी, जी, जी।
और दो रिकॉर्ड्स के बारे में बताता हूँ, तीसरा ऑफिशियली अनाउंस हो जाएगा। पहला रिकॉर्ड था most accurate trader in the world. जब हम ट्रेड करते हैं उसमें कितनी एक्यूरेसी है, 97 अटैम्प्ट दिया, उसमें हमारा सक्सेसफुल रहा। तो 3 तारीख को लॉर्ड्स क्रिकेट ग्राउंड में ये ऑफिशियली अनाउंस होगा। और क्योंकि वो अनाउंस पहले करना चाह रहे थे तो उनका ऑप्शन था कि ऑनलाइन भेजूँ कि ऑफलाइन। मैंने कहा कि लॉर्ड्स क्रिकेट ग्राउंड अपने आप में नोटेबल प्लेस है। और दूसरा एक, उन्होंने मेरे लाइफ पे एक रिसर्च किया तो 23 positive change maker in the world, तो उसमें से एक मेरा भी नाम है।
बिल्कुल। वाह।
उनको लगता है कि मैं कुछ Positive Change Maker ला रहा हूँ 2023 में। तो they research around the globe, और, अ, उसमें मेलिंडा गेट्स वगैरह भी है। तो they research around the globe and they found 23 most positive change maker in the world.
वाह।
तो मेरा भी नाम आप प्रभु के आशीर्वाद से। देखिए, रिकॉर्ड्स जो होता है ना, काम करते रहना चाहिए, नाम बाय डिफॉल्ट हो जाता है। काम ही नहीं करेंगे तो नाम कैसे होगा।
जी, जी, जी।
और कभी काम करने से कोई नहीं मरा, मरता है आराम करने से।
<laughs> यस। तो आप एक चीज़ जो आज की दुनिया में सब लोग बात कर रहे हैं कि स्ट्रेस, देखिए स्ट्रेस बहुत है हमारे जीवन में। और मतलब एक किसी की छोटी सी बिजनेस है उसको भी स्ट्रेस है, किसी का बहुत बड़ा एम्पायर है उसको भी स्ट्रेस है।
हम्म।
तो आपके जीवन में पर्सनल व्यक्तिगत तौर पे आप स्ट्रेस लेते हैं, और अगर स्ट्रेस लेते हैं तो उससे कैसे डील करते हैं?
आपको जान के हंसी होगी, एक ही चिड़िया का नाम मुझे नहीं पता।
<laughs> आपको देख के वो लगता है कि आप स्ट्रेस बिल्कुल नहीं लेते।
कारण एक बात है, कारण एक है कि लोगों का मोबाइल फोन दो घंटे के लिए दूर चला जाए तो उनको लगता है सब कुछ लुट गया।
बिल्कुल।
स्ट्रेस होता क्या है, सबसे बड़ी बात। हमारे गुरुदेव एक ऑनलाइन बोला करते हैं कि तुम आज वो करो जो तुम्हें पसंद हो ना हो, नहीं तो वक्त तुम्हें वो सब कुछ देगी जो तुम्हें पसंद है, नहीं तो अगर कल तुम्हें वो सब कुछ करना पड़ेगा जो वक्त तुमसे करवाएगी। तो आज हमें पसंद हो ना हो, हमें देखिए लोग, आप एक लाइन और बताते हैं, स्ट्रेस कहाँ से शुरू होता है। लोगों को तो सुबह उठना भी स्ट्रेस लगता है। जैसे मैं एक लाइन बोला, मेरा एक फेमस कोट है, making money into stock market is as easy as making a cup of coffee, but your trade should be hundred percent process oriented, not profit oriented. तो पहला लाइन सबको याद हो जाता है, making money into stock market is as easy as making a cup of coffee. दूसरा लाइन किसी को याद नहीं होता। बट के बाद तो सुनो, मैं बट के बाद क्या बोला, your trade should be hundred percent process oriented, not profit oriented. तो जब हम Trading की बात करते हैं, स्ट्रेस की बात करते हैं, स्ट्रेस, अच्छा स्ट्रेस आने के बाद आप देखिए, गुस्से में सबसे बड़ा नुकसान किसका होता है? अपना, अपना नुकसान होता है।
बिल्कुल, बिल्कुल।
आप दुनिया में किसी का नुकसान नहीं करते। तो जो स्ट्रेस लेते हैं तो सबसे ज़्यादा जो नुकसान है हमारा है, तो लेना क्यों? शायद लोगों को ज्ञान नहीं, मैं कभी स्ट्रेस में नहीं रहता और कोई रहता तो उसको निकालता हूँ, क्योंकि अशांत मन में कभी भी शांत चीज़ों का वास नहीं होता है। ये हार्दिक से, ये, ये देखिए, इस चीज़ों को आप हिला के रखें तो कहाँ से, और स्ट्रेस कुछ नहीं होता है, वो हमारा स्टेट ऑफ माइंड है। बहुत सारे लोग को आप देखे होंगे, I am busy, busy for nothing. The people, क्योंकि इसलिए स्ट्रेस है ना, because not only into stock market, छोटा दुकान चला रहे ना, he is not a businessman, he is trying to do everything by himself, accountant भी, ये भी, वो भी, सब कुछ।
हम्म, हम्म, हम्म।
बिजनेस का या जीवन का सबसे बड़ा फॉर्मूला डिटैच होना पड़ेगा। डिटैचमेंट में सबसे बड़ा अटैचमेंट है। हमको लगता है सब कुछ हम खुद ही कर लें, ऐसा नहीं होता, बड़ा सल्तनत नहीं बन पाएगा।
हम्म।
और वो पजल्ड होकर रह जाते हैं और पजल्ड से फिर निकल नहीं पाते हैं। वो पजल्ड से ना निक-, निकलने का स्ट्रेस है।
तो आप क्या कहेंगे अगर लोग अ, का माइंड में डाउट होता है कि मुझे खुशी चाहिए ज़िंदगी से या शांति, क्या बड़ा रहेगा?
देखिए एक चीज़ बता, बताते हैं, आप स्ट्रेस की बात करते हैं, जब हम आए थे, जब जन्म लिए थे तो कहाँ था? ये हमने क्रिएट किया ना।
क्रिएट किया, हाँ।
तो मेरा एक कोट है, दो चीज रखो, दिल के अंदर शांति और चेहरे पे बदमाशों वाली मुस्कान। और ये ये सुनने में आसान लगता है, इतना आसानी से नहीं आता।
हाँ।
रोना आसानी से आ जाएगा, क्योंकि हम लोग को ये सिखाया गया है कि बनावटी जीवन जियो, उसको मैच्योर बोलते हैं। मैच्योर करके होके क्या कर लोगे? मैच्योरिटी ज़्यादा अच्छे से सीरियस बनने में मैच्योरिटी नहीं है। मैच्योरिटी ये है कि आप कितना मस्त रहते हैं, उसको मैच्योरिटी बोलते हैं। लेकिन मैच्योरिटी का शब्द ही लोगों ने बदल दिया। सीरियस दिखो, अच्छे दिखो, हिष्ट दिखो, थोड़ा सा ये करो, बाल नहीं है तो बाल लगाओ। मैं तो आम डेली ट्रिम करता हूँ, आई लव इट. तो कहने का मतलब लोग नेचुरल जीवन जीना बंद कर दिए। तो स्ट्रेस का सबसे बड़ा कारण यह है कि वास्तविकता से दूर चले गए। आज मेट्रोज में, दुबई में, सब जगह हम देखते हैं लोग बहुत अच्छा कमाते हैं। लोग क्या करते हैं, स्ट्रेस का एक सबसे बड़ा मैं आपको एग्जांपल देता हूँ। जब भी लोग खुश होते हैं तो फैमिली के साथ घूमने निकलते हैं, ये करते हैं ना।
जी। जी, जी, जी।
तुम ऑलरेडी खुश हो भाई, उस समय को कोई अच्छे जगह पे लगाओ ना। और बाहर में जाते हैं, बहुत सारा मदरा सेवन भी करते हैं, ये करते हैं, वो करते हैं, और स्ट्रेस लेके आ जाते हैं। आप ऑलरेडी खुश थे, आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं है। जब आप अशांत हैं तब बाहर जाना चाहिए, लेकिन लोग यहाँ उल्टा करते हैं। जब शांत हैं, जब सबसे ज़्यादा खुश हैं, तब फैमिली को बोलेंगे darling let's have, let's go together.
Let's go out. बिल्कुल। बिल्कुल।
क्योंकि ये चीज़ें कहाँ से आया? हमारा टेलीविज़न में दिखा रहा है सब कुछ झूठ। क्यों? फिल्म चल रहा है, सीरियल चल रहा है, वो समाज को दे क्या रहे हैं? तो चूज तो हमें करना है कि हमें क्या उठाना है यहाँ से।
बिल्कुल, बिल्कुल। अब इतना सब कुछ आपने अ, जीवन में देखा है, आपकी लाइफ तो एक तरीके से it's like many different life times. लोगों की इतनी एक्सपीरियंस शायद पांच जीवन में ना हो जितनी आपकी एक जीवन में है। You know from Bihar, then from Noni, then to NASA, and then to Afghanistan also, and then 52 countries in the world. आगे फ्यूचर में आपको अपने, क्या आप फ्यूचर के बारे में सोचते हैं या फिर प्रेजेंट में रहते हैं?
ये लाइन जो आपने बोला ना अभी, फ्यूचर फ्यूचर बाय प्रोडक्ट है। हम आज बीज नहीं लगाएंगे, कल पेड़ नहीं होगा। पास्ट एक स्टोरी है। हम कहते हैं मैं इसलिए नहीं कर पाया, मेरे पापा गरीब थे, ये थे। If you have problem, face it, don't Facebook it. People will, हाँ, people will like, comment, but no one is going to solve it.
That is beautiful. Face it. True.
Rahiman निजमन की व्यथा, मन ही राखो गोई, सुन अठलइये लोग सब, बांट न लइये कोई। तो ये पास्ट जो है, लिव इट।
गया वो तो कुछ नहीं कर सकते।
फ्यूचर हमें पता नहीं, नो वन नोज। लेकिन आज जो है, हम हर दिन सुबह उठते हैं और शाम में सोने से पहले अपना वैल्यूएशन करते हैं। क्या आज का दिन, अगर मेरा जीवन एक दिन का होता, हमने खुल के जिया या नहीं जिया, और हम वैल्यू वैल्यूएशन करते हैं और हर दिन कल से अच्छा आज को बनाने की कोशिश करते हैं। अच्छा कैसे बनेंगे? न्यूट्रल रह के।
हम्म।
आप चाहते हैं कि सामने वाला जो आदमी है वो ओरिजिनल आपके साथ रहे, डुअल फेस ना रहे। आप भी तो वही कर रहे हैं। तो जो आप देंगे समाज को, समाज आपको वही लौटाएगा सूद सहित। तो हम समाज को लौटा रहे हैं छल, समाज से हम एक्सेप्ट कर रहे हैं कि हमको मिले भरोसा, पॉसिबल नहीं है ना। तो फ्यूचर्स का प्लानिंग, इनफैक्ट मैं आपको एक बात बताता हूँ, मैं वही लाइन, आ, मैंने कुछ नहीं किया अपने जीवन में, मैं एक फ्लो के साथ चल रहा हूँ और वही ट्रेन वाली स्थिति, राइट प्लेटफॉर्म पे हूँ, लोग धक्का मार के अंदर कर देते हैं, धक्का मार के बाहर कर देते हैं। नेचर आपसे सब काम करवा लेती है। ए, अगर नेचर नहीं होता, अगर प्रकृति नहीं होता, तो एक बूंद सु, सुई के नोक पे जितना पानी का बूंद आता है, उतने पे एक इंसानी शरीर का निर्माण हो जाता है। तो कुछ तो है।
हम्म।
तो trust upon yourself, trust upon God. कोई एक शक्ति है जो कि हमारे ऊपर काम कर रही है। हो सकता है हम ही हो, हो सकता है आप ही हो, कोई भी हो सकते हैं।
बिल्कुल। कितना खूबसूरत। व्यक्तिगत तौर पे आप जो पूरे फिफ्टी टू देशों में घूमे हैं, अभी आप पहाड़ से होके आ रहे हैं, आपकी फेवरेट जगह क्या है?
आ, देखिए, सबसे बड़ी बात है, मैं सबसे ज़्यादा समय दुबई में व्यतीत करता हूँ, लंदन में व्यतीत करता हूँ। मुझे सबसे अच्छा लगता है हिमालय। कारण, हिमालय में जाते हैं तो हमें दो चीज़ सीखने को मिलता है। पहला चीज़ कि आप अपने साथ होते हैं, और दूसरा, मोबाइल नेटवर्क नहीं होता। और तीसरा, आपको अगर देखिए कभी भी जहाज़ जो है ना डॉक यार्ड पे ही डिसीजन लेता है। हम लोग का जहाज़ ऑलरेडी समुद्र के बीच में है और हम डिसीजन लेने की कोशिश कर रहे हैं कि अब क्या करना है। जहाज़ को डॉक यार्ड पे लगाइए, रिलैक्स, अब सोचिए करना क्या है।
हम्म।
तो मैं हिमालय में जाके अपने जहाज़ को डॉक यार्ड पे लगा देता हूँ और सोचता हूँ करना क्या है, तो उससे एक नया थॉट निकलता है। लोग जब घूमने की बात करते हैं, छुट्टी की बात करते हैं, तो छुट्टी आते हैं भीड़ भड़ाके वाले जगह पे। मैं भीड़ भड़ाके की बात नहीं करता हूँ, मैं कहता हूँ ऐसे जगह जाओ जहाँ कोई आता जाता नहीं। कारण ये है कि वहाँ आप अपने साथ रह पाएंगे और अपने साथ रहना बहुत डिफिकल्ट है, वो सबसे बड़ा छुट्टी है।
हम्म। हाँ, हाँ।
तो मैं भारत देश से ज़्यादा पसंद पूरे विश्व में किसी जगह को नहीं करता हूँ, अपार्ट फ्रॉम पॉलिटिक्स ये वो blah blah blah, but I love it. सबसे बड़ी बात कि मेरा जन्म यहाँ हुआ, यहाँ के लोगों को के लिए हम कुछ करने की इच्छा है और अपने सामर्थ्य के अकॉर्डिंग हम कर भी रहे हैं।
हम्म। सो ब्यूटीफुल, सो ब्यूटीफुल। आपसे पहले जो एक इंटरव्यू हुआ था वो एक Dr. James डोटी हैं, अ, अमेरिका के स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी के न्यूरोसर्जन हैं वो। उनसे बात चल रही थी तो उन्होंने कुछ रिसर्च पढ़ी थी, अ, दुनिया के ब्लू जोन्स पे। ब्लू जोन्स जहाँ लोग सबसे, अ, ज़्यादा आयु पाते हैं, मतलब सौ के ऊपर सब लोग क्रॉस करते हैं ज़्यादातर। तो उन्होंने स्टडी किया और उन्होंने देखा कि क्या तो इनके खान पान में कुछ है या कुछ है। तो सबसे ज़्यादा कंट्रीब्यूटिंग फैक्टर जो उन्होंने पाया कि वो जहाँ वो जन्मे वहीं उनका पूरा जीवन व्यतीत हो, होता है ज़्यादातर जो लोग सौ के ऊपर जाते हैं, क्योंकि वो कहते हैं कि उनको ये स्ट्रेस नहीं होता कि उनको एक मुखौटा पहन के जाना है दुनिया में। क्योंकि अक्सर जब हम नई जगह जाते हैं हम एक मुखौटा पहनते हैं कि लोग मेरे बारे में ऐसा सोचें, अपना सेल्फ इमेज एक तरीके से मेंटेन करते, आ, करना है। लेकिन जब आप एक जगह रहते हैं तो वो नहीं होता है, क्योंकि सबने आप, आपकी वास्तविकता देखी है, सब आपको जानते हैं गांव में कि ये किसका लड़का है, ये तो वहाँ घूमता था, इधर घूमता था, तो वो स्ट्रेस नहीं होता। लेकिन मेरे ख्याल में आपके जीवन से हमें पता लगता है कि ये आप वैसे भी मेंटेन कर सकते हैं even while travelling the world, कि आप वो उसका स्ट्रेस ना लें। क्या आप मानते हैं कि जीवन लंबा होना चाहिए या जीवन भरपूर होना चाहिए?
देखिए, अगर जीवन में खुशी नहीं है तो जी, जीवन लंब आयु आयु का कैलकुलेशन आप कैसे लगाते हैं? कभी-कभी लगता है ना कि मज़ा आ गया, बाव, वो बाव वाली फीलिंग हर दिन हो तो तो हम सौ, दो सौ, पाँच सौ वर्ष जिए, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन बाव वाली फीलिंग आएगी कैसे? मैं आपके क्वेश्चन पे आ रहा हूँ।
जीवन लंबा जीने के लिए सबसे बड़ी बात अगेन कितना नेचुरल है। हम खाना खाते हैं तो खाने का टेस्ट इसको पता है, इसके नीचे किसी को नहीं पता।
हम्म। जी बिल्कुल।
अगर आप स्पाइसी खाना खा लिए तो सब गाली देंगे,
जी।
क्योंकि इसने तो स्वाद चखा। तो हम लोग छोटा सुख के लिए इस करोड़ों अरबों के प्रॉपर्टी को खराब कर रहे हैं, सब लोग कर रहे हैं, हमारे भी खान पान में। तो सबसे बड़ी बात है कि जब आप न्यूट्रल हो जाते हैं ना, जो करना है करो, दिखावे का शौक, तो एक देखिए इंसान कभी शरीर से बूढ़ा नहीं होता, हमेशा मस्तिष्क से बूढ़ा होता है।
हम्म।
मैं stock trading में जब आया तो मैंने ओल्ड एज के लोगों पे काम करना शुरू किया। उनके जीवन में कमी था, पढ़े लिखे थे, कम पढ़े लिखे थे, and they are waiting to die after sixty years. मैंने कहा यार सिक्सटी ईयर्स का एक्सपीरियंस वाला आदमी को हमने कबाड़ खाने में डाल रखा है। यूटिलाइज दोज टैलेंट.
हम्म।
हमने उस टैलेंट को यूज करना शुरू किया। I can't tell you the result, they are super successful.
हम्म।
तो जीवन कितना लंबा है इससे फर्क नहीं पड़ता, लंबा तो बाय डिफॉल्ट हो जाएगा। आज का दिन को आपने कितने अच्छी तरह से जिया, अच्छी तरह से मतलब नहीं बिजी, बी, कितना खुश। देखिए मैं एक काम करता हूँ, जब भी मेरे चेहरे पे अगर उदासी आ जाए ना एक सेकंड के लिए भी, तो मैं तुरंत उठता हूँ, कुछ ना कुछ गलत है। किसी भी कारण से कभी भी आपके चेहरे की मुस्कान नहीं जानी चाहिए। जीवन तो सौ वर्ष दो सौ वर्ष तक जा सकता है, लेकिन my grandfather is one zero four years old and and he is six feet seven inch and he is bulky body, heavy body.
वाह। वाह। जी जी जी।
तो उनको कोई टेंशन ही नहीं है, जी रहे हैं, क्योंकि उतना हैंकी पैंकी सब्जेक्ट उनको पता ही नहीं था जीवन में।
<laughs>
हमने जीवन को बड़ा कॉम्प्लिकेटेड बना दिया है, स्किन खराब कर दिया, ये कर दिया, वो कर दिया, नेचुरल नहीं रहे।
जी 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 जी। जी। बहुत खूबसूरत, बहुत खूबसूरत। अंतिम उस पे अगर लोग आपके साथ जुड़ना चाहें, आपके साथ बांटना चाहें, तो कैसे आप आपको आपके साथ जुड़ सकते हैं?
हम्म। देखिए ये आपने बड़ा डिफिकल्ट क्वेश्चन पूछा है, क्योंकि आज के डेट में सब लोग ज्ञानी हैं।
<laughs> जी जी।
फिर भी मेरा Ravi R Kumar dot com करके वेबसाइट, वहाँ पे मेरी जानकारी उपलब्ध है और गूगल में कोई भी सर्च कर लेगा उनको मेरी जानकारी मिल जाएगी। बहुत सारे चैनल्स पे हम लाइव आते हैं, आज तक, India TV, BBC, C N N, I B N, तो वहाँ से भी लोग देख सकते हैं हमारे प्रोग्राम्स को। सब लोग जुड़े हुए हैं। भक्त देखिए, कोई हमारे साथ आके कुछ नहीं कर सकता। भक्ति कितना अंदर है, जाकी रही भावना जैसी, प्रभु मूरत देखी तिन तैसी।
कृष्ण एक ही थे, कंस को उसमें शत्रु नजर आया, राधा को प्रेमी, जशोदा मैया को मोर नन्हो सो गोपाल,
हाँ हाँ हाँ।
ग्वाल बाल को मित्र, हमें भगवान। उनका वास्तविक स्वरूप चेंज नहीं हुआ। स्त्री एक होती है, किसी को उसमें आइटम नजर आती है, किसी को उसमें बहन नजर आती है, किसी को उसमें प्रेमिका नजर आती है, किसी को माँ, किसी को बीबी। स्वरूप तो चेंज नहीं हुआ ना।
नहीं।
तो भावना कैसा है दुनिया में, कुछ भी भक्ति जो है ना वो इन विदिन से आना चाहिए। तो हमारे साथ जुड़ना, भक्ति कितना है आपके अंदर। कोई टेस्ट, कुछ लोग टेस्ट तो देखते हैं, किसको देखोगे, देखने में उम्र खत्म हो जाएगी,
हम्म, वो बूफे वाला हिसाब के हर चीज़ को <laughs> चक, ये चखो, वो चखो, वो चखो,
नहीं देख सकते आप, तो वो खत, वो खत्म हो जाएगी।
हम्म।
तो कितना भक्ति है सामने वाले के ऊपर। और दुनिया में हर चीज़ चलता है। दुनिया में कोई ऐसा गुरु नहीं है जो कि कभी अपने जो उस गद्दी पे बैठते हैं तो वो नहीं रह जाते, उनका कंप्लीट पर्सनालिटी चेंज हो जाता है। वो मुंह से गलत शब्द निकल ही नहीं पाएगा आपका। हम जब अपना सेशन लेते हैं तो मैं उसको बिल्कुल आध्यात्मिक की तरह लेता हूँ, पानी तक नहीं पीता कि मुंह जूठा हो जाएगा, झूठे मुंह से सच्चा बात कर ही नहीं पाएंगे। तो there is lot of things in this, पूरा साइंस है।
It's amazing, it's amazing. Thank you so much, आपने इतना टाइम निकाला। It was really a beautiful session. और uh, हम तो चाहेंगे कि आप कान्हा आते रहिए, जब भी आपका इस तरफ का दौड़ लगे तो कान्हा ज़रूर आइए और कुछ समय लेके आइए। It would be lovely to have you back. Thank you so much. Thank you. Thank you for tuning into this episode of KanhaCast. Please follow and subscribe to KanhaCast on Spotify, YouTube, and Instagram. Until next time, woof woof.